हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है मेरे चैनल एजुकेशन अड्डा नॉलेज के नेक्स्ट पार्ट में। आज मैं एक अलग से थोड़ा नया टॉपिक लेकर आया हूँ जो कि हमारे देश की जीडीपी और इकोनॉमी से संबंधित टॉपिक है। इस थोड़ा टॉपिक पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा। इसमें आरबीआई के अनुसार आज 27 मई 2023 है और आरबीआई क्या कहता है कि जो भारत का विदेशी मुद्रा भंडार जो है ना, जो विदेशी मुद्रा भंडार है अक्टूबर 2021 को तकरीबन 3.5 अरब डॉलर की वृद्धि के साथ, 3.5 अरब डॉलर की वृद्धि के साथ लगभग 645 अरब डॉलर था जो हमारा विदेशी मुद्रा भंडार था। ठीक है, ये अक्टूबर 2021 की बात कर रहे हैं। बात करते हैं 19 मई 2023 की, तो ये मुद्रा जो भंडार है हमारा 4.64 अरब डॉलर घटकर लगभग 524.945 अरब डॉलर रह गया है। इसका मतलब ये है कि 23 और 21 के बीच में जो 22 था वहाँ से लेके यहाँ तक इसमें लगभग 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 121 अरब डॉलर की कमी आती जा रही है। ठीक है, और अगर हम बात करते हैं, थोड़ा हम पहले इसी की बात करके चलते हैं, तो थोड़ा सा समझने की बात यह है कि अगर हमारे यहाँ पर रोज़गार नहीं है, रोज़गार हम प्रोवाइड नहीं करा पा रहे हैं भारत सरकार या गवर्नमेंट ऑफ india के द्वारा, या जो उनके पैनल में जो भी लोग हैं वो यहाँ पर रोज़गार प्रोवाइड नहीं करा पा रहे हैं, रोज़गार प्रोवाइड नहीं हो पा रहे हैं, ना ही रोज़गार के नए साधन बन पा रहे हैं। इसकी वजह से क्या हो रहा है कि जब रोज़गार ही नहीं होंगे, इसका मतलब unemployment बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। अगर एम्प्लॉयमेंट ज़्यादा होती तो कह सकते हैं हम यहाँ पर जो भी मैंने लास्ट टॉपिक जो जीडीपी बताया था, जीडीपी चाइना वर्सेस india के बारे में जो आपको बताया था, उसमें क्या बताया था कि अगर ग्रोथ होगी तो आपका मैन्युफैक्चरिंग से लेके ऑल सेक्टर में ग्रोथ होगी, क्या होगी? ग्रोथ होगी। और ये ग्रोथ कब होती है? ये जब होती है जब हम यहाँ पे jobs plus production plus man power, जब हम ये सब चीज़ें क्या करते हैं, हम इंक्रीज करते हैं। भाई सीधी सी बात है, अगर जॉब होंगी तो नेचुरल सी बात है मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में प्रोडक्शन भी बढ़ेगा, और जब ये दोनों चीज़ें होंगी तो ये किसकी वजह से होंगी? ये सब चीज़ होंगी मैन पावर की वजह से। यानी कि हमारे देश में क्या हो रहा है? unemployment हो रहा है। अब unemployment की वजह से ये सारी चीज़ें हमारी डाउन जा रही है। हमें समझना पड़ेगा, इसको एक सिंपल भाषा में समझिएगा कि अगर किसी के पास 10 एकड़ का कोई खेत है और अगर उस खेत को बोने में अगर हम वहाँ पे 10 आदमी लगा रहे हैं तो क्या हो रहा है, और अगर वो 10 आदमी उस खेत को 10 दिन में या 20 दिन में या 100 दिन में बो रहे हैं, ठीक है, यानी कि टाइम ऑफ वर्क बढ़ रहा है, टाइम ऑफ वर्क जो है वो बढ़ रहा है, वर्किंग टाइम। और अगर यहाँ पे 10 की बजाय हम 100 कर दें तो वही टाइम ऑफ वर्क हमारा घट जाएगा, प्रोडक्शन भी बढ़ेगी, टाइम ऑफ वर्क घट जाएगा। और जो व्यक्ति यहाँ पे काम कर रहे हैं, जो ये काम हमारा एक काम फिनिश हो जाता है तो नेक्स्ट दूसरे वर्क में वो जा सकते हैं, ठीक है ना। भाई मान के चलो वो 10 एकड़ की ज़मीन को बो रहे थे, पहले 10 आदमी बो रहे थे, फिर 100 आदमी उन्होंने उसको बोया, उसके बाद वो आदमी वहाँ से उठे दूसरी जगह काम करने लगे। यानी कि इस खेत की जो पैदावार थी वो जहाँ 10 दिन का काम 100 दिन में हो रहा था, वो काम उन्होंने 10 दिन में कर दिया। यानी कि वही चीज़ हो गई, यहाँ पे मैन पावर बढ़ी, वर्किंग बढ़ा, प्रोडक्शन बढ़ा, और क्या हुआ कि यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट तो जनरेट हुआ ही हुआ, साथ में प्रोडक्शन भी जनरेट हो गया, मैन्युफैक्चरिंग भी होती बढ़ती चली गई। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम एम्प्लॉयमेंट देंगे, बात समझिएगा, अगर एम्प्लॉयमेंट देंगे तभी तो हमारी जो है आय बढ़ेगी। आय का मतलब ये नहीं होता कि गवर्नमेंट को लॉस होगा उसमें, नहीं, गवर्नमेंट को लॉस नहीं होगा। गवर्नमेंट की जेब से सिर्फ वहाँ से 100 रुपये अगर जाते हैं तो 90 रुपये वो वही सर्कुलेट होकर मार्केट में आ जाएंगे, जो मैंने आपको लास्ट टाइम जीडीपी के टॉपिक में पढ़ाया था। उस टॉपिक को आप अच्छी तरीके से पढ़ना, समझना, मैंने वहाँ पे क्या बताया है। मैंने उसमें यह भी बताया है कि अगर हम 3 शिफ्ट में काम लेते हैं, यानी कि 8-8 घंटे के 3 शिफ्ट लेते हैं, 8 घंटे मजदूर, एक मजदूर ने काम किया, 8 घंटे दूसरे मजदूर ने काम किया, 8 घंटे तीसरे मजदूर ने काम किया, तो क्या हुआ वहाँ पे वर्किंग आवर बढ़ गया। एक ही दिन के अंदर 3 लोगों की रोजगार मिला, जहाँ पे एक दिन में सिर्फ 8 घंटे काम होकर 8 घंटे काम होने पर एक व्यक्ति को रोजगार मिला। तो वहाँ पे एक दिन में 8-8 घंटे 3 शिफ्ट में काम होने पर 3 लोगों को रोजगार मिला और वहाँ पे प्रोडक्शन रेट कितना हो गया, 3 गुना हो गया। यहाँ पे क्या हो रहा है, प्रोडक्शन रेट घट रहा है, मैन्युफैक्चरिंग रेट घट रहा है, निर्यात घट रहा है। समझ रहे हो ना बात को? जब ये सब चीज़ें घटेंगी तो क्या होगा, यानी कि विदेशों को हमारा, इसका मतलब क्या है, इसका समझने की बात है कि ये जो हमारी जो विदेशी मुद्रा भंडार कब बढ़ता है, जब हम कोई चीज़ यहाँ से बनाकर बाहर बेचते हैं, सेल करते हैं, सेल आउट होती है, जब वो चीज़ बाहर जाएगी तभी तो वो बिकेगी ना। या तो हमारे देश में खपत हो या उसके बाहर विदेशों में खपत हो। अगर वो बाहर विदेश में खपत होगी यानी कि हम बाहर उसको विदेशों में बेचेंगे, बेचेंगे कब उसे और भेजेंगे कब, तभी तो भेजेंगे जो यहाँ पे हम उसका प्रोडक्शन करेंगे, एक्सेस अमाउंट में प्रोडक्शन होगा। और जब हमारे देश की जो ज़रूरतें हैं, जो आम पब्लिक की ज़रूरतें हैं, अगर वो कंप्लीट हो जाती हैं, अगर हम मान के चलिए कि वहाँ पे हमारे देश में एक मान चलिए 100 कुंटल की खपत है किसी चीज़ की, होती तो बहुत ज़्यादा है, 100 कुंटल की खपत है और यहाँ पे हम 150 कुंटल की पैदावार कर रहे हैं, तो 50 कुंटल हमने बाहर भेज दिया। यहाँ पे क्या हो रहा है, अगर हमने 50 की बजाय अगर हमारी वो खपत विदेश में 1.5 कुंटल की बजाय हमने वहाँ पे 1.25 कुंटल कर दी, यानी कि 25% वहाँ घट गया। तो वहाँ पे क्या हुआ कि ये घटत, ये क्या हुआ, घट गई यहाँ पे भी, क्योंकि विदेशी मुद्रा यानी कि बाहर से कोई विदेशी नहीं आ रहा ना, बाहर से विदेशी मुद्रा नहीं आ रही है। वो कब आएगी, जब हमारे यहाँ से कोई माल सेल आउट होगा, बाहर प्रोडक्ट विदेशों में जाकर बिकेगा, यहाँ पे बनी नहीं रहेगा तो बिकेगा कहाँ से। तो जाहिर सी बात है हमारा विदेशी मुद्रा भंडार घट जाएगा। बात करते हैं दूसरे वाले टॉपिक्स में, दूसरा पॉइंट आता है आपका स्वर्ण यानी कि गोल्ड भंडार की बात करते हैं। जो गोल्ड, हमारा जो गोल्ड है उसका भी जो मूल्य है 1.227 अरब डॉलर घटकर कितना रह गया है, 45.127 अरब डॉलर रह गया है। ये बहुत सोचने की बात है। कभी हम अपने आप को विश्व गुरु कहते थे, आज हम धरातल में जाते जा रहे हैं। सिर्फ कागजों में रह गया है विश्व गुरु, अखबारों में, मीडिया में सिर्फ। अगर हम रियलिटी चेक करते हैं तो हमारा यहाँ पे कुछ और ही निकल कर आ रहा है। बात करते हैं, बहुत अच्छा पॉइंट है यहाँ पे एक, 2014 में प्रति व्यक्ति जो कर्जा था, यानी कि आप पे, मेरे पे या हर किसी व्यक्ति पे, भारत का जो नागरिक है उसके ऊपर जो कर्जा था वो 55,000 रुपये प्रति व्यक्ति था। लेकिन अब भारत में प्रति व्यक्ति कर्ज अब 2.5 गुना बढ़कर 2.5 गुना बढ़कर लगभग 155 लाख करोड़ यानी कि 1,50,000 रुपया प्रति व्यक्ति हो चुका है। वो दिन दूर नहीं जो हमारी जो रेट घर के है ना पाकिस्तान के पास पहुंच जाए, सॉरी उससे भी नीचे जा सकते हैं हम, ठीक है। अभी भी इस वक्त है, अगर सरकार, मैं सरकार के बारे में तो नहीं कहता, मगर जो सरकार को गाइडलाइन देते हैं, अगर वो कर्मचारी, वो अधिकारी, वो सचिव, अगर वो सरकार को थोड़ा सा सही से इसको चीज़ों को डिफाइन करे तो हो सकता है कि हम यहाँ पे अपने आप में ग्रो कर सकें। अन्यथा ये कर्जा आगे बढ़कर और भी बढ़ने जा रहा है, क्योंकि अभी करंटली सुनने में आ रहा है कि जो अच्छा ये जितने भी मैंने आंकड़े आपको दिए हैं ये आरबीआई के आंकड़े हैं, ये रिजर्व बैंक ऑफ india के हैं, ये मेरे आंकड़े नहीं हैं, ये रिजर्व बैंक ऑफ india के आंकड़े हैं, जो कि आप 27 मई 2023 का जनसत्ता न्यूज़पेपर में भी आप इसको देख सकते हो। मैंने आपको शॉर्ट में लेकर आ गया हूँ यहाँ पे, ठीक है ना। और इसके अलावा अगर आपको मेरे ये टॉपिक्स जो अगर आपको अच्छा लग रहा है, समझ में भी आता है, तो प्लीज़ मेरा चैनल है एजुकेशन अड्डा नॉलेज यूट्यूब पर, आप इसको प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि इसी तरीके से मैं आपको शॉर्ट में कुछ नई नई जानकारियाँ, नई नई बातें आपको बताना चालू रखूँगा, जिससे कि आपको आपके आने वाले भविष्य में एग्ज़ाम में आपको ये फ़ायदा पहुँचा सके। कहते हैं ना जनहित में जारी, ये कुछ इसी तरीके का टॉपिक है, ठीक है ना भैया। और इसी के साथ मैं भी ये टॉपिक समाप्त करता हूँ। Thank you very much.